हेलो फ्रेंट्स स्वागत आप सभी का जीके ट्रैक यूट्यूब चैनल में तो दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए अपरेल मंत करेंट अफेर्स के कुछ इंपोर्टेंट कॉस्सन लेखाया हूँ देखें इससे पहले भी में कई करेंट अफेर्स और अन्य जीके से रिलेटेट वीडियो भी अफ्लोड कर चुका हूँ अगर आपने बे वीडियो अभी तक नहीं देखे हैं तो आप उन वीडियो को एक बाद जरूर देखेगा तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं तो यहाँ पर आज का पहला कॉस्चन है हाली में किस देश ने फिर एक नए सकतिसाली आयुदों से युक्त हतियार का परिक्सान किया तो इसका right answer option D हो जाएगा उत्तर कोरिया नहीं यानि कि नोर्थ कोरिया नहीं आपको याद रखना है और अगर हम बात करें नोर्थ कोरिया की राजधानी क्या है तो प्योंग येंग इसकी राजधानी है और दच्छन कोरिया की राजधानी क्या है सी ओल है तो आपको दोन בारत्या पहलवान बजरंग पुनिया ने पुर्सो की कितने किलोग्राम फिरी स्टाइल कुस्ती में फिर से 20 में पहला इस्ठान हासिल किया। देखें बेले इंपोर्डंड ने यह तो इसका राइट आंसर ओप्षन भी हो जाएगा यह। आप इसे ज़रूर याद रखेगा, next question देखते हैं, time पत्रिका द्वारा हाली में जारिक की गई 100 प्रिभाब साली लोगों की सूची में किस भारतिय उद्धोग पती का नाम सामिल है, तो इसका right answer option ए हो जाएगा, मुकेश अम्मानी का, आपको याद रखना है, अभी time पत्र अमेरिका ने हाली में 100 प्रिभाब साली लोगों की सूची जारी की है, जिसमें भारतिय उद्धोग पती मुकेश अम्मानी का नाम सामिल है, और इनके साथ भारत की दो महिलाई भी हैं, जिनका नाम भी इसमें सामिल किया गया है, अरुधंति कार्जी और मेन का गुरू तो आपको इन तीनों का नाम याद रखना है, और मैं आपको टाइम पत्रिका के बारे में बतायाता हूँ, देखें, टाइम पत्रिका ये अमरिका का एक सपताहिक समचार मेगनीज है, जिसका प्रकासन अमरिका के नियू यार्क सहर से होता है, तो आपको याद रखना है, ये टाइम पत्री का कहाँ का सब्ता ही समचार मेगनीज है, अमेरिका का, तो चलिए next question देखते हैं, Question number 4 है, भारत और बियतनाम के मध्य संपन हुए, दूसरे नोसेनिक युद्ध भ्यास में भारत के किस समुद्री जहाज को सामिल किया गया था, तो इसका right answer option C हो जाएगा, INS कोलकाता, इसे समिल किया गया था, और ये दूसरा जो भारत और बियतनाम के मध्य है, नोसेनिक युद्ध भ्यास था, ये 13 से 16 अपरेल के बीच हुआ था, आपको याद रखना है, और अगर हम बात करें, बियतनाम की राजधानी क्या है, तो हन 2019 में भारत निम्न में से कितने स्थान पर है, देखे, very important question है ये, तो इसका right answer option, ये हो जाएगा, 140 वे स्थान पर है, इस समय भारत 20 प्रेश स्वतंतरा सूच कांग में जो भारत की रेंकिंग है, 140 भी है, और ये कितने देशों में है, 180 देशों में भारत की रेंकिंग, 140 भी है, अगर हम बात करें, 2018 में भारत की रेंकिंग क्या थी, यानि कि पिछले वर्स, तो 138 भी थी, और इस समय पर जो पहले स्थान पर देश है, यानि कि पहले नंबर पर जो रेंकिंग है, किस देश की है, तो नार्वे देश की है, और दूसरे नंबर पर आता है, फिन तो आपको याद अखना है, नेश्ट कोस्टन देखते है, कोस्टन नंबर 6 है, बिस्व लीवर यानि कि बिस्व यकरत दिवस कब मनाया जाता है, तो इसका सही आंसर उप्शन यह हो जाएगा, 19 अपरेल को, आपको याद अखना है, बिस्व लीवर यानि कि यकरत दिवस, 19 अगर हम यहाँ पर बात करें 18 अप्रेल की तो 18 अप्रेल को 20 विरासत दिवस मनाया जाता है और 22 अप्रेल को 20 विरासत दिवस मनाया जाता है और 25 अप्रेल को 20 मलेरिया दिवस मनाया जाता है तो यह चारों दिवस बेरी इंपोर्टेंट हैं तो आप इन्हें याद रखेगा टिक टोक हटा दिया गया है तो इसका right answer option यह हुजाएगा मद्रास high court देखे मद्रास high court ने सुप्रीम कोट से टिक टोक पर रोग लगाने को कहा था लेकिन सुप्रीम कोट ने इसे भारत में Google Play Store और Apple के App Store से हटा दिया है तो आप सभी इसके बारे में जानते होंगे टिक टोक के बारे में यह एक Chinese Video Sharing App है तो चलिए next question देखते है question नमर 8 है किस दिगज गाईका ने फरवारी में पुल बामा आतंकी हमले में सहीद हुए CRPF जवानों के परिये जनों को एक करोड रुपे देनी की घोशना की है तो देखे आप से भी जानते होंगे जो 14 फरवरी को बारत के पुल बामा में जो आतंकी हमला हुआ था जिसमें भाकाई भारते जबान सहीद हुए थे तो हाली में लता मंगेश करने उन CRPF जवानों के परिजनों को एक करोड रुपे देने की घोशना की है तो इसका right answer option B हो जाएगा लता मंगेश करने next question देखते है बिस्प के सबसे बड़े artificial intelligence यानि की क्रेत्री मुद्धी मता सिखर सम्मेलन का आयोजन निम्न में से किस देश में किया जाएगा तो इसका right answer option D हो जाएगा संयुक्त अरब अमिराथ में आपको याद रखना है देखे कहाँ पर किया जाएगा संयुक्त अरब अमिराथ में दुआई बर्ड ट्रेयर्ड सेंटर पर तो आपको याद रखना है और अगर हम बात करें संयुक्त अरब अमिराथ यानि कि UAE की राजधानी क्या है तो अबू धाबी है तो सलिए नेश्ट कोसन देखते है किस भारते महिला एक दिवसे क्रिकेट टीम की कपतान को स्ट्रीट चाइल्ड क्रिकेट वर्ड कप में टीम इंडिया के गुड़ विल अमबेश्डर के रूप में नामित किया गया है तो किसे किया गया है तो इसका राइट आंसर उप्षन सी हो जाएगा मिताली राज ये इस समय भारते महिला क्रिकेट टीम बंडी क्रिकेट टीम की कपताने इनने स्टीर्ट चाइल्ड किरकेट बर्ड कप में टीम इंडिया के गुड़ विल एंबेश्डर के रूप में नामित किया गया है तो आपको याद अखना है मिताली राज को नेस्ट कोसन देखते है गूगल ने हाली में अफरीका के किस देश में पहली बार Artificial Intelligence केंदर यानि की क्रेत्रिम बुद्धी मता केंदर आरंब किया है तो किस देश में क्या है तो इसका Right Answer Option डी हो जाएगा गाना देश में आपको याद अखना है और इसकी राजधानी क्या है अक्रा इस देश की राजधानी है तो चलिए Next Question देखते है Question नमबर 12 है प्रिसिद्ध कंपनी सोनी दौरा जापान में हाली में किस नाम से टैक्सी सेबा आरंब की गई है तो इसका Right Answer Option भी हो जाएगा S Ride नाम से आपको याद अखना है आप सभी सोनी कंपनी के बारे में जानते होंगे यह है एक Electronic समान निर्वाता कंपनी है तो इसने हाली में जापान में S Ride नाम से टैक्सी सेबा आरंब की है यहाँ पर जो S का इन्होंने अर्थ रखा है Simple Smart Speed यहाँ पर इन्होंने S का अर्थ दिया है तो आपको याद अखना है तो चलिए Next Question देखते है निमने लिखित में से किस देश के बेग्यानिकों ने हाली में क्रेत्रिम 3D हिर्दया बनाने में सफलता प्राप्त किये है देखें Very Important Question है यह तो इसका Right Answer Option D हो जाएगा इजराइल इजराइल देश के बेग्यानिकों ने क्रेत्रिम 3D हिर्दया बनाने में सफलता हांसिल किये है तो आपको यह जरूर याद अखना है और अगर हम बात करें इजराइल देश की राजधानी क्या है तो जेरू सलाम है तो यह कई बार एकज़ाम में राजधानी पूछे जाती है तो आप इसे भी याद रखेंगे चलिए Next Question देखते है बहे देश जिसने हाली में बिस्वी की पहली ससस्त उभेचर यानि की पानी एवं जमीन पर चलने वाली ड्रोन नोका का सफल परिक्सान किया तो इसका सही आंसर ओप्सन सी हो जाएगा चीन देश ने देखे ये भी काफी important question है तो आपको ये भी याद रखना है बिस्व में पहली बार ससस्त उभेचर यानि की उभेचर जमीन एवं पानी में चलने वाली ड्रोन नोका पहली बार किस देश ने बनाई है तो चीन देश ने बनाई है जिसका इसनों ने हाली में सफल परिक्सान किया है तो चलिए अगला question देखते है question नमर 15 है निमन लिखित में से किसे हाली में केनरा बैंक का MD और CEO निउक्त किया गया है इसका सही answer option ए हो जाएगा आर ए संकर नरायन को आपको याद रखना है इन्हें केनरा बैंक का MD यानि की प्रबंध निदेशक और CEO यानि की मुखे कारेकारी अधिकारी निउक्त किया गया है आर ए संकर नरायन को चलिए next question देखते है अबू धाबी अंतराष्ट्य पुस्तक मेले में कौन सा देश गैस्ट ओफ ओनर बनाया गया है तो इसका right answer option C हो जाएगा भारत को आपको याद अखना है ये जो अबू धाबी में अंतराष्ट्य पुस्तक मेले लगेगा ये 29 अंतराष्ट्य पुस्तक मेला है जो 24 अपरेल से 30 अपरेल तक लगेगा इसमें guest of honor किस देश को बनाया गया है भारत को बनाया गया है तो चलिए next question देखते है भारत ने बिदेश मंतराले में किस नए बिभाग की स्थापना किये है देखे most important question है ये तो इसका right answer option ये हुजाएगा इंडो Pacific की आपको याद रखना है भारत के बिदेश मंतराले में नए बिभाग इंडो Pacific की स्थापना की गई है देखे ये बिभाग हिंद महासागा रिम एसोसियेशन आसियान छेत्र और कुआड के मध्या सम्मंदों को बेतर बनाएगा तो कौन से नए बिभाग की स्थापना की गई है इंडो Pacific की तो चलिए next question देखते है Question number 18 निमन लिखित में से किस महिला बॉक्सर ने 54 kg स्रेड़ी में मुक्यवाजी बिश्वकप 2019 में हाली में सुन्ड पदक जीता है तो देखे ये भी काफी important question है तो इसका right answer option C हो जाएगा मीना कुमारी ने इनका पुरा नाम मीना कुमारी मेश राम है तो इन्होंने हाली में मुक्यवाजी बिश्वकप 2019 जर्मनी में हाली में सुन्ड पदक जीता है तो आपको यादख नहीं कितने kilogram बर्ग में जीता है 54 kilogram सेड़ी में जीता है तो चलिए next question देखते है किस भासा के कभी के सिवा रेड़ी को प्रतिष्चित सरस्वती सम्मान 2018 के लिए चुना गया है तो इसका right answer option C हो जाएगा तेलगू भासा के कभी इनका क्या नाम है के सिवा रेड़ी तो आपको जरूर याद अखना है आपको ये question आने वाले exam में कभी ने कभी देखने को जरूर मिलेगा 2018 का सरस्वती सम्मान किसे दिया गया है के सिवा रेड़ी को दिया गया है ये किस भासा के कभी है तेलगू भासा के कभी है और ये 28 बर सरस्वती सम्मान है अगर हम बात करें 27 बर सरस्वती सम्मान कि यानि 27 के तो किसे दिया गया था तो सितानसू येस चंदर को दिया गया था तो चलिए next question देखते है निम लिखित में से किसे हाली में बिस्व बैंक का अध्यक्स चुना गया है देखें ये question मैंने इससे पहले के current affairs के वीडियो में बताया था तो आपको इस question का right answer आपको हमें comment box में बताना है तो ये question मैं आपके लिए छोड़ देता हूँ इसका answer आप हमें comment box में जरूर बताईएगा तो दोस्तो आज के लिए इतना ही उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक करना और अगर आप किसी भी exam की तयारी कर रहे हैं तो हमारे पहले की सबी वीडियो देख सकते हैं तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार